हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू वाइफाई स्टड़ी चेंजिंग दा वे ओफ लेर्निंग स्वागत आप सभी का इंडिया के नंबर वन श्टड़ी चैनल वाइफाई स्टड़ी में तो कैसे हैं आप लोग सभी आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे शांदार होंगे जानदा करते हैं हम लोग कोशं के मत्नम से पूरा कवर करने वाला एक लास कल अपनी होचुकी है यह क्लास अपनी से कंड नंबर के ठीक है सभी जोट जाईए व vrJohn89 19 क्यों से क्टार्ट करते हैं क्लास चलिए तो श्टार्ट करते हैं दोस्तों और आपको मैं बता दूँ जब भी आप लोगों का NTPC का पेपर हो तो इस नंबर पे आप लोग अपने क्योशन्स वाट्सेप करना ना भूले है ना और आप लोग ये भी जानते हो रोज मेरी दोपेर एक बज़े अनकेडमी पर भी क्लास होती है बिल्कुल फ्री क्लास होती है साइंस की आप लोग इसको जरूर अटेंड करो आप लोग को खुछ पता बढ़तागा कितना मजाता रोज 6-7,000 बच्चे इसको लाइव देखते हैं और इसमें दोस्तों आप लोग का टेस्ट का ओप्शन भी होता है आप लोग सेक्षन में आप लोग को मिल जाएगा और दोस्तों आप लोग उसे qoad पूचा जाता द्यान रखेंगे अगर आप लोग नए yoozer हो तो आप से qoad पूचाता है तो qoad में डाल दीजए आप लोग नीराच 11 डाल की अनलोग कर दीजए यहां पर आजाएगा awesome you have unlocked your free plan ओके चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं लाइव टेस्ट नमबर टू चलिए तो पहला क्योशन आप लोगों के स्क्रीन पे आ रहा है अंसर आप लोग बताएंगे एंटी पीसी 2016 का क्योशन है नेमली किट में से किस पक्षी का अंडा सबसे छोटा होता है गुड मॉर्निंग दोस्तों सभी को बाजाईए चलिए जल्दी जल्दी अंसर दीजिए तो अगर बात करें किस पक्षी का अंडा सबसे छोटा होता है तो राइट अंसर आप लोग का हो जाएगा दोस्तों हमिंग बढ़ ठीक है हमिंग बढ़ और हमिंग बढ़ के बारे में मैं आप लोगों को एक चीज और बताता हूँ कि दोस्तों हमिंग बढ़ पक्षी है यह क्या करता है दोस्तों यह पीछे की और उड़ता है किसकी और पीछे की और उड़ता है हभी आप लोगों से NTP-C 2019 मतलब इस बार के NTP-C में आप लोगों से क्योशन पूशा गया है कि ऐसा कौन सा पक्षी है जो पीछे की और उड़ता है उसका भी राइट अंसर आपका हमिंग बढ़ हो जाएगा और दोस्तो अगर इस हमिंग बढ़ के बारे में एक पॉइंट और आप लोग ध्यान रखेंगे दोस्तो इसकी जो चोच होती है वो इसके शरीर से भी बड़ी हो होती है इसके शरीर से भी बड़ी होती है तो यह दो पॉइंट आप लोग ध्यान रखेंगे चलते हैं आगे नैश कोशन पे नैश कोशन आप लोगों के स्क्रीन पे अंसर आप लोग बताएंगे कि क्योशन में पूछा गया है कि एक कार पाँच सेकिंड में एक मिटर पर सेकिंड स्क्वाइर के समान तवरन से चलकर पाँच मिटर पर सेकिंड से दस मिटर पर सेकिंड की गति तक पहुँच जाती है आप लोगों से पूछा गया है इस समय में कार द्वारा त्या की गई दूरी बताओ अब यह तो भाईया New Medical लागया हमको तो Solvee करना नहीं आता क्यों नहीं आता सब आप लोगों को करना आता है आई यह समझत है देखिए आप लोगों को क्या बोला जा रहा है कि एक कार है लो भाईया मैंने यहां पर एक कार बना दिये ध्यान से आप लोग समझना ठीक है अब कुछ भी नहीं करना आप लोगों को दोस्तो त्वरन दिया हुआ है एक्सलेरेशन दिया हुआ है दोस्तो एक्सलेरेशन कितना दिया हुआ है यह दिया हुआ है आप लोगों को हो गई पाच मिटर पर सेकेंड से दस मिटर पर सेकेंड हो गई यानि इसका प्रारंबिक वेग कितना था प्रारंबिक वेग इसकी इनिशल वेलो सीटी कितनी थी प्रारंबिक वेग को हम लोग डिनौट करते हैं दोस्तों यू से यह थी आप लोगों की पाच मिटर पर सेकें और फाइनल यानि अंतिम वेक कितना हो गया अंतिम वेक फाइनल वैलोसिटी जिसको लोग वी से रिप्रेजेंट करता है यह आपका हो गया 10 मिंटर पर सेकिंड तो आप लोगों को इस समय में कार द्वरा तै कि गई दूरी बताना है तो सिंपल से एक फॉर्मूला याद रखो क्या होता है एस बराबर यू टी प्लस हाफ एटी स्क्वाइर एक एक इकवेशन होती है गती की गती का एक समय करन होता है तो आप लोग मुझे बताएंगे कि यहाँ पर क्या आपके पास में सारा डाटा अवीलेबल है क्या क्या आपको यू दे रखा है बिल्कुल दे रखा है आपको टी दे रखा है क्या हाँ मतलब आप लोगों को मतलब पाच सेकिंड का अंत्राल दे रखा है एक है, टी कितना दिया वा आप लोगों का? पाँच दिया वा पाच का स्क्वाइर? 25, तो यह कितना हो जाएगा? 5 इंटू 5, 25 ही हो जाएगा? और 25 बट्टे दो, यह 11.12 हो जाएगा. तो 37.5 आपका राइट अंसर हो जाएगा? Option no.B. ठीक है? चले आगे चलिए नेश कोशन आप लोगों की स्क्रीन पे अंसर आप लोग बताएंगे निम ने इलेक्ट्रोनिक विन्यास की सत्व को सुचित करता ये आप लोगों को इलेक्ट्रोनिक कन्फरिगेशन दिया हुआ है 1S2, 2S2, 2P6 3S1 अब आप लोग इसको देखते ही गवरा जाएंगे 1S2, 2S2, 2P6 क्या है दोस्तों अभी आप लोग S और P का चक्कर छोड़िए जैसे मैं आप लोगों को बताता हूँ ध्यान से देखेंगे ये आप लोग का माली जी शेल होते हैं कोश इसके अंदर दोस्तों सब शेल भी होते हैं उप कोश भी होता है तो अभी आप लोगों को उसके बारे में नहीं जाना इसको हम लोग कोशन को कैसे सॉल करेंगे दोको आईए देखिए 1S2, 2S2, 2P6, 3S1 कुछ समझ में नहीं आ रहा है न आईए देखते हैं तो दोस्तों 1 है तो आप मुझे बताइए पहली वाली कक्षा में कितने इलेक्टरोन है दो इलेक्टरोन है पहली वाली कक्षा में कुछ इलेक्टरोन है दो इधर है, छे इधर है, दूसरी वाली कक्षा में कुल इलेक्ट्रोन कितने है, दूसरी वाली कक्षा में कुल इलेक्ट्रोन कितने है, दूसरी कक्षा में कुल इलेक्ट्रोन कितने है, दूसरी कक्षा में कुल इलेक्ट्रोन कितने है, दूसरी कक्षा में कुल इलेक्ट्रो तो cool electron की संख्या आपके पास में आ गई 11 दोस्तो ध्यान रखी electron जितने होते हैं proton भी उतने ही होते हैं यानि मैं आप लोगों से पूझू proton की संख्या कितनी हो गई 11 हो गई और proton की संख्या आपको क्या बताता है atomic number बताता है पर्मानुक्रमांग यानि इसमें proton की संक्या 11 है तो इसका परमाणू करमांग भी 11 होगा तो इन में से कौन सा आप लोगों का तत्व ऐसा है जिसका परमाणू करमांग 11 होता है वो होता है आपका sodium का aluminium का तो 13 होता है दोस्तो sulfur का 16 होता है समझ पारो आपको hydrogen, helium, lithium, berylion, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium sodium आता है आपके 11 नमबर पे तो राइट अंसर आपका हो जाएगा option नमबर A ठीक है दोस्तों मैं चाहूं तो आपको बहुत simple simple question भी करवा सकता हूँ लेकिन आप लोगों को पता है group D में बहुत अच्छे question आते है तो हम लोग एक के question को बड़े आसानी से समझ लेंगे tension मतलो अंसर आप लोग बताएंगे निमलिकित में सबसे भारी धातू कौन सी है heaviest metal के बारे में आपको बताना है दोस्तो कई बार question को गुमा के भी पूछे जा सकता है कि इन में से कौन सी धातू ऐसा है जिसका घनत्व सबसे ज़्यादा है जिसकी density सबसे ज़्यादा है तो आप लोगों से चाहिए पूछले किसकी density सबसे ज़्यादा है या फिर यह पूछ ले सबसे भारी धातू कौन सब इसका मतलब किया है दोस्तों, एक ही है तो अगर बात करें, दोस्तों, सबसे हलकी धातू की अगर lightest metal की बात करें, हलकी धातू की बात करें तो आपका answer हो जाएगा दोस्तो, lithium क्या हो जाएगा, lithium लेकिन अगर आप लोगों से सबसे भारी दातू हैवियस मेटल की बात करें तो राइट अंसर आपका हो जाएगा ओस्मियम ठीक है तो ऑप्शन नमबर डी इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा दोनों याद रखेंगे सबसे हलकी दातू लीथियम होती है और सबसे भारी दातू आपकी औस्मियम होती है चलिया है ने शक्र्षन आप लोगों की इस्क्रीन पर अंसर अउन्सर आप लोग बताएंगे है मैंने टाइट का आपagar को केंगल फॉर्मूला बताना हैक च्छES अब बात आती है magnetite क्या होता है दोस्तो यह आप लोग के ऐढ़न का और होता है आयरन का अञियस होता है आप लोग बहुता है आप लोg को आएre ed संता के दोस्तो un 0s मतलब क्या होता है जिनने आप लोगों का आइडन पाया जाता है यह इनका मिन्ड़ को नेखिम पाया जाता है तो आप लोगों को यह ब्रैक सी कि ढते हैं यह इस को लिए आई गा और अगर आपलोगों से पूछे इसमें कितने प्रतिशत आयरण पाए जाता है तो बहतर दश्मलों 4 प्रतिशत इसमें आइरन पाए जाता है चले आगे कि चलिये नैस्यकोशन आपलोगों के स्क्रीन पर अंसर आप लोग बताएंगे जीवाश में इन दन जलने पर मुक्त होने वाले कार्बन, नाइट्रोजन और सलफर के जो ओक्साइड होते हैं इनकी प्रगरते क्या होती है आप लोग को बताना है जैसे आप लोग दोस्तों लकडी जलाओगे तो कार्बन डाई ओक्साइड निकलती निकलती तो जैसे मालो कार्बन डाई ओक्साइड निकल रही है तो ये कार्बन का ओक्साइड हुआ या नहीं हुआ समधर बात को तो आप लोग जब भी फॉजल फ्यूल को जलाओगे तो किस-किस के ओक्साइड प्रडूस होते हैं तो यह क्या होते हैं इनकी प्रकर्टी क्या होती है दोस्तों ध्यान रखेंगे हमेशा जो मैटल के ऑक्साइट्स होते हैं यानि जो धातू के ऑक्साइट्स होते हैं उनकी प्रकर्टी हमेशा क्या होती है शारिय होती है वो बेसिक नेचर के होते हैं और जो आप लोगों के न अमलिये प्रकरतिके होते हैं, ये आप लोगों के acidic nature के होते हैं, समझ में आगे बात को, तो आप लोग ध्यान रखेंगे जो carbon है, nitrogen है, sulfur है, ये तीनों के तीनों क्या है, non-metal है, अधातु है, और non-metal के जो oxides होते हैं, वो किस प्रकरतिके होते हैं, अमलिये प्रकरतिके होते है तो राइट अंसर आपका option number B हो जाएगा चले आगे सर इसका PDF का मिलेगा class के बाद मिल जाएगा tension मतलो और मेरे telegram group है नीरे सर वाइफ फस्टेडी group उसमें भी आप लोग का मिल जाएगा tension आप लोग ना लीजिए चलिए नैश question आप लोगों से question में पूछा गया कि निमली किट में से किस से अधिकांश से kidney का stone बनता है जो kidney में पत्री हो जाती है वो किस की बनती है कौन से compound की बनती है ये आप लोगों से पूछा गया है तो right answer बताएंगे जल्ली से simple सा question है ये आपका हो जाएगा calcium oxalate right answer option number A और अगर आप लोगों से इसका formula भी पूछा जाया तो formula भी याद रखेंगे CAC2O4 इसका क्या हो जाएगा formula हो जाएगा किसका calcium oxalate का क्या होता है ये जो हमारे kidney में पत्री बनती है वो इसी compound की बनती calcium oxalate चलो आगे नश कोशन आप लोगों की screen पे मुक्त रूप से गिरना केवल डैश में संबव है free fall is possible only in अब पहले हम लोग समस्यें free fall होता क्या है जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि मैंने किसी object को इससे छोड़ दिया बिल्कुल ऐसे छोड़ दिया किसे ऐसा force से नहीं लगा गाया बिल्कुल ऐसे छोड़ दिया बिल्कुल ऐसे छोड़ दिया तो क्या मैं इसको free fall लगा क्या नहीं दोस्तो, free fall की definition क्या होती है जिसे मालीजे कोई भी एक M द्रवेमान की वस्तू है समझ गए? मालीजे केवल यह है ना, यह मालीजे pen है आप लोग इसको छोड़ोगे तो नीचे की और आएगा ना क्यों? क्योंकि दोस्तो नीचे की और एक force लगता है M G, क्या बोलते है M G और यह force आया कहां से? क्योंकि आप लोग जानते हैं कोई भी दो वस्तू आपस में एक दूसरे को आकरशिट करती है तो जैसे मालीजे जो हमारी अर्थ होगी तो अर्थ भी तो इसको अपनी और attract कर रही होगी तो बस इतनी सी चीज आप लोग ध्यान रखेंगे कि कोई भी M दरवेमान के वस्तू होती है उस पे नीचे की और एक force लगता है M G अगर दोस्तों इस M G के अलावा कोई और force नहीं लग रहा है तो इसको हम लोग बोलेंगे free fall जैसे आप लोग मुझे बताईए अभी जश्ट मैंने छोड़ दिया तो इस पे M G के अलावा कोई और force लग रहा है क्या आप लोग बोलेंगे M G के अलावा कोई और force लगे नहीं रहा लेकिन ये बिल्कुल गलत है जोस्तो जो air है वायू है उसका भी तो कुछ force लग रहा होगा जैसे माली जी नीचे आ रही है तो air क्या करनेगी इस पे प्रतितोत लगाएगी नहीं लगाएगी तो आप लोग पे अगर किसी body पे M G के अलावा कोई भी force नहीं लग रहा है तब जाके हम लोग इसको free fall बोलेंगे अब क्या दोस्तो समूंदर में possible है क्या अगर आप लोग समूंदर में छोड़ोगे तो पानी की वज़े से भी force लगेगा समूंदर में possible नहीं है दोस्तो वायू में जैसे मैं बोल रहा हूँ कि वायू में छोड़ोगे तो दोस्तो कुछ वायू का भी कुछ force होगा यहाँ पर भी possible नहीं है atmosphere वही वाली बात होगी वायू तो कहाँ पर यह possible है दोस्तो vacuum में vacuum का मतलब होता है जहाँ पर कुछ भी नहीं हो air भी नहीं हो वहाँ पर दोस्तो आप लोगों का free fall possible है तो right answer आपका option number D हो जाएगा अब मैं आप लोगों को कुछ बता देता हूँ यहाँ पर ध्यान से आप लोग देखेंगे देखो इदर आओ देखो जैसे बात करते हैं दो मैंने condition ली एक तो air की condition ली है ना एक तो मैं वायू में किसी object को गेरूंगा और एक दोस्तों vacuum में गेरूंगा यानि निर्वात में निर्वात का मतलब है कोई भी air नहीं है तो देखेंगे जब इस object को छोड़ा देखो कितनी जल्दी नीचे आ गया इस पत्थर को यह पत्थर कितनी जल्दी नीचे आ गया और इसी पत्थर को जब आप लोग एर में देखो को टाइम लगा रहा है ना इसका कारण क्या है यहां पर कोई और फोर्स भी लग रहा है वह फोर्स कौन सा है दोस्तों air फोर्स लगा रही है जबकि इधर देखो यह यह आपर कितनी जल्दी आ रहा है इधर आने बर इतना जग है पॉसिबल है वह कहां पर जहां पर कुछ भी नहीं हो और वह कंडिशन कौन सी होती है आपकी वैक्यूम की निर्वात की तो राइट अंसर ऑप्शन नमबर डी हो जाएगा चलिए नैश कोशन आप लोगों की स्क्रीन पर जो गुरुत्वी द्वरन होता है वो किस प द्रवेमान हो गई होगा तो अगर आप लोग दोस्तों मान लीजी इस जगह गुरुत्वे त्वरन निकालना चाते हो ग्रैविटेशनल एक्सिलरेशन निकालना चाते हो तो उसका फॉर्मला होता है कैपिटल जी इंटू कैपिटल एम अपॉन आर स्क्वाइर ये कैपिट जाएगा नाइन पॉइंट एट मीटर पर सेकिंड स्क्वाइर तो दोस्तों आप लोग मुझे बताएगे इस वैल्यू में किस किस पर डिपेंड कर रहा है ये तो क्या अर्थ के मास पर डिपेंड कर रहा है जैसे मैं बोलू कि अगर मैं इसको छोड़ू तो इसके लिए भ वस्तू के अधर विमान पर निर्वर नहीं करता ठीक है तो राइट अंसर आपका ऑप्शन नंबर भी हो जाएगा नैश कोश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर अच्छा पूचा जा रहा है गुरिती जरन जी डैश पर निर्वर करता है तो अर्थ के मास पर भी करता है इस उसको पर करेंगी करता है तो अर्थ के मास पर करता है अर्थ की रेडियस पर करता है ग्रेविटल एशन नंबर भी अगाए इस पर नहीं करता है हुआ जलो नाउन लोगो hear और किस्क्रीन पेशा इज उल्सơ कॉल को अ कॉल 119 इन में से कौन से मेर को दरपन को आप लोग na thirty वोलों ए तो राइट अंसर आप लोगों को हो जाएगा दोस्तों कौन के मिरर आफशन नंबर B क्यों क्योंकि जो कॉन जी 繼續 मिरना है इसमें जो भी प्रकाश के किरिण आती है यह क्या करण्स तो क्वार्ट करेता है क्या करण्स तक चर्टा क्वां तरस चिहूम् क्लेब की चैए जबकि हम लोग बात करें उतल दरपन की इसके जो भी कि कोई दो प्रतिरोध है एक है 10 ohm का और एक है 20 ohm का ये किस में जुड़ेव में हैं सिरीज में जुड़ेव में स्रंखला में कितने वोल्ट की बैटरी से जुड़ेव में हैं छे वोल्ट की बैटरी से जुड़ेव में हैं तो आप लोगों से पूछाए कि सर्किट में जो क current flow की विदुद्धारा उसका मान क्या होगा पहले तो देखो इसका डाइगराम बना लो सारी चीज़ अपने आप आपको समझ में आजाएगी कितना दे रखा है आप लोगों को एक तो सर दस ओम दिया हुआ है ठीक है और एक आप लोगों को से जुढ़े है ठीक है तो इनको जोड दो आप लोग 6 वोल्ट की बेटरी से ये 6 वोल्ट की बेटरी से आप लोगों ने जोड दिया क्या आप लोगों निकालना है करेंट हैने निकालना है कि या ब्याण्दर को व्य है klar अ कि ऒब्हाँ Hungarianb तो जब बी कोई भी आपके दो रजिस्टेंस होते हैं इनका equivalent resistance निकाल लो इनका समतुल्य प्रतिरोद निकाल लो कहने का मतलब है जो मिलकर दो प्रतिरोदी काम कर रहे हैं इनकी जगे एक प्रतिरोद लगा दो तो जब भी सिरीज में होते हैं जब भी आप लोग के श्रेणी में होते हैं तो equivalent resistance यानि समतुल्य प्रतिरोद का formula क्या होता है R1 प्लस R2 तो क्या हो जाएगा 10 प्लस 20 आपके 30 यानि total resistance कितना आगया 30 ohm का आगया तो 6 बराबर I into 30 और आपको I निकालना है तो यह आपका जगा 6 बटे 30 तो आपका दोस्तों 30 कैंसल हो गया 6 से कितने बार में 5 बार म इसका मतलब 0.2 ampere option number A ओके 0.2 ampere इसका correct answer हो जाएगा चली ने शोशन पे हम लोग चलते हैं answer आप लोग बताएंगे fountain pen का अविशकार किस ने किया था fountain pen का अविशकार किस ने किया था बहुत ज़्यादा questions इस बार के NTPC में पूछेंगे इंवेंशन पे है ना तो इंवेंशन के लिए मैंने आपको एक अलग सी वीडियो भी कराता धियान रखेंगे है ना ट्रिक से मैंने सारे इंवेंशन से याद करवाई थे तो fountain pen का अवि को ध्यान रखेगा या आपका जो fountain है इससे water निकल रहा है ना तो इसलिए आप लोग ध्यान रखेंगे जो fountain है इसमें कुछ water करके कुछ आएगा तो fountain pen का जो विशकार होगा वो किसने किया waterman ने करा तो right answer आपका option number B हो जाएगा ठीक है चलिए next question आप लोगों के screen पे answer कि क्योशन आपकी screen पे बताएंगे बोर के atom के model की अभीधारना के अनुसार देखिए दोस्तों हर scientist ने बहुत सारे scientist ऐसे थे जिनोंने atom के बारे में बताया कि atom ऐसा होता होगा atom individual होता होगा atom में ऐसी कक्षाय होती होगी ठीक है atom में जो nucleus होता है नाबिक होता है उसमें proton और neutron रहते हैं electron बारी कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं तो सबने अपनी अलग अलग अवधारना बताई similarly दोस्तो बोर ने भी अपना एक concept बताया किसके regarding atom के बारे में परमाणू के बारे में तो इन्होंने क्या बताया आईए मैं समझाता हूँ आप लोगों देखो ध्यान से समझिए ये आप लोग जो red color वाला भाग देख रहे हो ये तो हो जाएगा आपका nucleus यानी नाबिक ये पहली कक्षा हो जाएगी ये दूसरी कक्षा हो जाएगे तो दोस्तो इसको मैं नाम दे देता हूँ number one ये आप लोगों की दूसरी कक्षा हो गई और ये आप लोगों की दूसरी कक्षा हो गई पहले मैं आप लोगों से पूछना चाहरा हूँ कि आप लोगों को क्या लगत है पहली कक्षा में जो इलेक्टोन घूम रहे होंगे उनकी एनर्जी जादा होगी यदूसरी कक्षा में जो इलेक्टोन घूम रहे होंगी उसकी एनर्जी ann affecting तो आपकी जानकारी के लिए बता दू कि जो he नूकलियस के जितना पास रहेगा उसकी एनर्जी उतनी ही कम रहेगी उसकी एनर्जी उसकी उर्जा क्या रहेगी दोस्तो कम रहेगी और जो नूकलियस से जितना ज्यादा दूर रहेगा उसकी एनर्जी क्या रहती है ज्यादा रहती है तो बोर क्या बताते हैं बोर ये बतात तो मालीजे दूसरी कक्षा में कोई electron आप लोगों का घूम रहा है अगर इसने energy release कर दी इसने अगर energy loss कर दी तो इसके पास में energy कम हो जाएगी और ये पहली वाली कक्षा में आ जाएगा तो बोर के according अगर पहली कक्षा से दूसरी में दूसरी से तीसरी में तीसरी से चौती में अगर आपको किसी electron को पहुचाना है तो उसको energy देनी होगी और अगर दोस्तों वो energy release करता है लॉस करता है तो दोस्तों nucleus की तरफ खिचा चला आता रहेगा है ना nucleus की तरफ आ जाएगा तो देखते हैं it goes to the it moves in to the next यह एक एक कश्या में रहता है लेकिन तेजी से दोलन करता है एक एमिट लेन नहीं है अच्छा है जब एक electron और जा के photon को आउफ शोशिट करता है और जा के photon का मतलब क्या और जा का packet जब यह energy को एप जोर करेगा तो कहां पर आएगा मुझे बत तो जैसे यह energy absorb करता है इसके बायतम कक्षा में यह आ जाएगा तो क्या हो जाएगा जली से मतलब बताओ यह बीतरी कक्षा में चल जाता कि नहीं यह अगले भारी कक्षा में चला जाता राइट अंसर आपका option number D हो जाएगा चले दोस्तों चलिए नैश कोशन आप लोगों नूकलियस होता है नाबगता है और कली हम लोगों ने डिसकस किया था यह बताया था दोस्तों रधर फोड ने इनौने एक एksपेरिमेंट कर था जिसको हम लोग गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेट बोलता है जिनने इन्होंने क्या नाम दिया नूकलेस नाम दिया नाभिक नाम दिया तो किस नहीं कियाता दोस्तो रधर फोर्ड राइट अंसर हो जागा ओप्शन नमबर A नैश कोशन आप लोगों की स्क्रीन पे अंसर बताएंगे डैश में एक और से दूसरी और जाने पर तत्वों के संयोजी इलेक्ट्रोन में व्रद्धी होती है आप लोग दोस्तो पीडेड में लेफ्ट से राइट में जाएंगे या आप लोग ग्रूप में एक जगह से दूसरी जगह पर जाएंगे तो कहां पर जाने पर संयोजी इलेक्ट्रोन में व्रद्धी होती है पहले हम लोग समस्तें दोस्तों संयोजी इलेक्ट्रोन होते क्या है बाहारी कक्षा में जो इलेक्ट्रोन होते है ना भायतम कक्षा में बायतम कक्षा में जो electron होते हैं उनी को हम लोग क्या बोलते हैं valence electron बोलते हैं तो हम लोगों को देखना है कहां पर कहां पर जाने पर ये बढ़ते हैं तो आईए दोस्तों एक example जाखते हैं simple सी बात, जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि ये पहली period हो गया, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौता, एक का हम करते हैं, किसी एक period को पकड़ लेता है, ये वाला period पकड़ ले, एक तो ये वाले period पे देख लेते हैं हम लोग, और एक इस वाले group पे देख लेते हैं, वर्ग पे, तो पहले हम लोग बात करते हैं, दोस्त एक लीथियम का होता है, तेन सौडियम का होता है क्यारा, हाईड्रोजन का adamic number 1 होने का मतलब है, इसमें elektron की संख्या कितनी है, दोस्तो, 1 है, चलिये, अगर बात करें दोस्तो, adamic number 3 है, पर्मानु क्रमांग 3, इसका मतलब इसमें elektron की संख्या 3 है, तो पहली कक्षा में दोस् सोडियम का एक्टोमिक नंबर 11 है इसका मतलब इसमें लेक्टोन की संक्या 11 है पहली कक्षा में कितने लेक्टोन आ सकते हैं दोस्तों दूसरी कक्षा में 8 आ सकते हैं बचाववा एक अगली कक्षा में चला जाएगा यार हम लोग देख रहे हैं कि ग्रूप में जैसे जैसे आ आइतम कक्षा में भी एक electron है, यानि ग्रूप में एक जगह से दूसरी जगह पर आने पर valence electron की संख्या में कोई change हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है चलो दोस्तो, अब हम लोग किसी एक period की बात करते हैं, एक आवर्त की बात करते हैं तो दोस्तो ये वाला period में ले लेता हूँ, ये वाला period तो sodium का 11 है, तो 2,8,1, 2,8,2, 2,8,3 क्या बहायतम कक्षा में electron की संख्या change हो रही है क्या? और बहायतम कक्षा में जो electron की संख्या होती है, इन्हीं कोई हम लोग बोलते हैं valence electron यानि संयोज electron sodium में कितने हैं? 1 है, magnesium में 2 है, aluminium में 3 है इसका मतलब period में यानि आवर्थ में चलने पर valence electron की संख्या में परिवर्थन हो रहा है तो इसका right answer क्या हो जाएगा दोस्तों? कि आप लोगों को अगर एक और से दूसरी और जाने पर period में आवर्थ में valence electron यानि संयोज electron की संख्या में व्रद्धी हो रही ना तो right answer आपको जाएगा option number D period चलते हैं आगे next option पर आप लोगों को बोला जा रहा है कि जो constant है यह धातू को मिश्ट करके बनाया जाता है इसका मतलब यह आप लोगों का एक मिश्ट धातू है यह आप लोगों का एक मिश्ट धातू है एक alloy है मिश्ट धातू का मतलब क्या है इसमें एक से अधिक धातूवे mix है तो कौन-कौन से धातू को mix करके आप लोगों का यह constant बनाया गया यह आप लोगों को बताना है तो right answer आपका हो जाएगा copper और nickel से यह आप लोगों का बनता है अगर आप लोगों से percentage पूछे तो दोस्तो इसमें 55% copper होता है और 45% क्या होता है निकल होता है चलिए आगे चलिए नेश कोशन आप लोगों के स्क्रीन पे अंजर आप लोग बताएंगे क्योशन में पूछा गया है कोटी अंग का संबंद डैश से यह एक अंग है कोटी अंग कोटी ओर्गन इसको ओर्गन और कोटी भी बोलते हैं तो बताएंगे यह किसी से related है चार आप लोगों को option दिये में आर आर भी जैई में पूछा हुआ था इस बार 2019 के में तो right answer हो ज दोस्तों ear का पार्ट है आपके कान का पार्ट है आईए मैं दिखाता हूं कहां पर पाये जाता है तो यह आप लोगों का ear है दोस्तों आप लोगों का जो ear होता है कान होता है इसके तीन पार्ट होते हैं ध्यान आप लोग रखेंगे जो यह वाला पार्ट जिस पे आप लो मद्यकान और इसके बार में आप लोगों कोई यी blue color का दिख रहा होगा इसको हम लोग बोलते है inner ear यानि दोस्तो अन्तयकान लेकिन आप लोगों से जो पूचा गया था कौटी ओर्गन के वारे में पूचा गया था आपको तो कहीं पर कौटी ओर्गन दिखेंद्रा दोस्तो ध्यान से देखो ये वाला पार्ट दिख रहा है कि आप लोगों को देखो फिर से देखो कि ये वाला थिक है तो यहाँ पर आप लोगे green color का पार्ट देख रहे होंगे इसी को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तो नाइस-कोशन आप लोगों की स्क्रीन पे अंसर आप लोग बताएंगे निमली किर्मे से कौन सा nitrogen fixing bacteria है यह nitrogen fixation bacteria भी बोला जाता है यह nitrogen इस्तिरी करन भी इसको बोला जा सकता है कौन सा bacteria है जो nitrogen fixation का काम करता है अब बात आती nitrogen fixation क्या होता है देखिए आप लोगों को पता है प्लांट के लिए जो नाइट्रोजन है एक important nutrient है एक important पोशक बदारत है लेकिन जो atmosphere में nitrogen होती है plant उनको सीधे absorb नहीं कर पाते हैं तो अगर ये nitrogen nitrogen के किसी compound में बदल जाए for example ammonia में बदल जाए तो अब plant इनको absorb कर सकते हैं तो nitrogen का उसका किसी compound में बदलना ही क्या कहलाता है nitrogen fixation कहलाता है यानि nitrogen इस्तरीकरन कहलाता है तो ये कारे कौन करता है दोस्तों ये काम एक bacteria करता है और इस bacteria का नाम है rhizobium option number B और अगर आप इसे पूछा जाए ये bacteria कहां पर पाया जाता है तो ये डाल की पौदों के जड़ों में पाया जाता है दाल की पौदों के जड़ों में ये पाया जाता है ये इस बार के NTPC में भी question पूछा गया आपके स्क्रीन पर है निमली कित में से किस समू में बैक्टिरिया जैसे प्रो कैरोटे कोशी का तंत्रवाले एक कोशी के जीव समाविष्ट है जैसे देखिए आप लोगों को पता है हमारे पास में बहुत सारे elements थे chemistry में हम लोगों ने इनको classify किया ना कि इनको पहले ग्रूप में रखा किसी को दूसरे ग्रूप में रखा किसी को तीसरे में रखा किसी को अठारवे ग्रूप में रखा क्यों क्योंकि इन सभी की property अलग अलगती है तो दोस्तों हमारे जो धरती होती इसमें लाखों करो प्रकार के जीव पाए जाते हैं इनको भी हम लोगों को classify करना जरूरी था तो इनको हम लोग पाच kingdom में यानि पाथ जगत में classify करते हैं प्रोटेस्टिया प्लांटिया है ना fungus समझ रहो तो उसमें से बोला जा रहा है कि कौन सा group ऐसा है जिसमें हम लोग bacteria जैसे जीवों को रखा जाता है अब bacteria क्या है दोस्तो बैक्टिरिया आप लोगों का एक prokaryotic organism है prokaryotic organism का मतलब क्या है कि जिन में prokaryotic cell पाई जाती है अब आप लोग बोलेंगे prokaryotic cell का मतलब क्या है दोस्तो ऐसी कोशिका जिसमें nucleus kendra well developed नहीं होता अच्छे से विक्सित नहीं होता इस प्रकार की कोशिका को हम लोग बोलते है prokaryotic समझ मागया तो जितने भी आप लोग को का bacteria हो गया और ध्यान रखेंगे जो एक कोशिकी भी है unicellular भी है unicellular का मतलब है ऐसा जीव जो केवल और केवल एक cell से मिलके बना है जैसा human body तो बहुत सारी cell से मिलके बनी है ऐसा जीव जो केवल एक cell से मिलके बना है और जिन में कौन सी cell पाई जाती है prokaryotic तो इनको ह का दोरे आप लोगों के screen पे निमिली की दत्वों में से किश्मे कुन तीन कोश है तीन शेल बोल सकते हो तीन कक्षा बोल सकते हो और बाहरी गख्षा में आठ एलक्ट्रों है हर कोई चालता है उसके सबसे भायतम वाली जो कक्षा हो उसमें 8 electron हो ऐसा क्यों चाता है क्योंकि अगर किसी के भायतम कक्षा में 8 electron होते हैं तो वो क्या कर लेता है दोस्तों वो stable हो जाता है वो उस्ताहित वो प्राप्त कर लेता है तो इसका मतलब दोस्तो जिसके बारीक अक्षा में 8 एलेक्टोन है वो इस्टेवल है और वो किसी से रियक्ट नहीं करेगा ऐसी गैसों को हम लोग बोलते हैं अकरिया गैस यानि इनर्ट गैस तो इन में से इनर्ट गैस आप लोगों को पैचानना है इनर्ट गैस कौन कौन सी होती है हिलियम होती है नियोन होती है आर्गन होती है क्रिप्टाउन होती है जिनोन होती है रेड़ोन होती है तो देखो मेरे को तो एक ही आप लोग की इनर्ट गैस दिखरी है option number D लेकिन दोस्तों मजा तब आता जब यहाँ पर आप लोगों को और भी ज़्यादा inert gas दी होती तब आप लोग कैसे पैचानते कि जो organ है ये आपका इसमें टोटल कोश तीन है तो इसके दो तीन तरीके पैचानने के पैला तरीका क्या है जैसे जो organ है इसका atomic number कितना होता है दोस्तो 18 होता है hydrogen, helium, lithium, berylion, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminum, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon तो argon का जो atomic number होता है पर्मानु क्रमांग वो होता है 18 पर्मानु क्रमांग 18 होने का मतलब है इसमें electron की संख्या कितनी है 18 है पहली कक्षा में electron कितने आ सकते हैं दोस्तो अधिकतम 2 आ सकते हैं दूसरे में दोस्तो 8 आ सकते हैं बचे कितने 8 वो अगली कक्षा में चले जाएंगे तो क्या इसके बायतम कक्षा में दोस्तो 8 electron हो गए क्या बिलकुल हो गए और इसमें शेल कितने हुए कोश, कोश भी तीन हो गए, पहले कोश में दो इलेक्टों, दूसरे में आठ, तीसरे में आठ, तो ये इशारा कर रहा है कि हाँ भाईया हमारा राइट अंसर कौन से हो जाएगा, आरगन हो जाएगा, ओप्शन नमबर D, ठीक है, चले आगे, चलि तीन सॉल्यूशन आप लोगों को दिये हैं, एक X नाम है, एक Y नाम है और एक Z नाम है, और इन तीनों के pH आप लोगों को दिया हुआ है, एक का 2 है, एक का 11 है, और एक का 7 है, तो आप लोगों को इनके hydrogen ion सांदรता, यानि hydrogen ion concentration के आधार पर, deciding order पे यानि दोस्तों घटते हुए क्रम में सजाना है question समझ मिली आया आपको मैं hint देता हूँ कि किसमे hydrogen ion का amount ज्यादा है उसको पहले रखेंगे जिसमें hydrogen ion का amount कम है उसको इसके बार में रखेंगे जिसमें बिल्कुली कम है उसको सबसे लाश्ट में रखेंगे बताओ बताओ अंसर बताएंगे क्या इसका अंसर होना चाहिए तो देखिए आईए इसके अमलोक solution समझते है देखो ध्यान रखेंगे आप लोग ये तो जानते हो pH value क्या होती है जिसकी pH value 7 होती है वो क्या होता है दोस्तो उदासीन होता है जिसका pH मान 7 से 14 की और बढ़ता है वो कौन सा होता जाता है उसकी प्रकरती शारिय प्रकरती का होता जाता है और जिसकी pH 7 से 0 की और आती है वो अमली ये प्रकरती का होता जाता है क्या ये बात बिलकुल सही है क्या ये क्या तीनों बात बिलकुल सही है क्या बताएंगे तीनों बात बिलकुल सही है अब ध्यान से आप लोग देखेंगे देखो आप लोग जानते हो कोई जितना ज़्यादा अमली होगा जिसकी pH वैल्यू दोस्तो जितनी कम होगी क्या वो उ यानि जिनमें hydrogen ion का amount बहुत जादा होगा वो क्या होगे दोस्तो वो उतने ही जादा अमलिये होंगे और जितने जादा अमलिये होंगे दोस्तो उनकी pH value उतने ही कम होगी यानि जिसकी pH value सबसे कम है सबसे कम किसकी है दोस्तो इस x वले की है यानि यह सबसे जादा अमलिये है इ X सबसे पहले आएगा दोस्तो X सबसे पहले आएगा इसके बाद में pH किसकी है दोस्तो यह साथ पिएच किसकी है दोस्तो साथ है ना तो आप लोग का जैड तो इसमें hydrogen ion का जो concentration होगा सांद्रन होगा amount होगा वो क्या होगा दोस्तो x से कम होगा तो x के बाद में आपका आएगा z और उसके बाद में दोस्तो 11 ठीक है इसमें तो बिल्कुल यह आपका hydrogen ion का concentration बहुत कम होगा तो right answer आपका option number b हो जाएगा ठीक है b इसका correct answer हो जाएगा option number b क्योंकि आप लोगों को बताना है कि देखी simple सी बात समझिए आप लोगों को यह दिखाना था कि hydrogen ion सांद्रता के अवरो ही करम सजाना है descending order में ठीक है descending का मतलब क्या है दोस्तो किस में hydrogen ion का concentration जादा है फिर किस में कम है किस में कम है दोस्तो जो जितना ज़्यादा acidic होता है उसमें hydrogen ion का concentration उतना ही ज़्यादा होता है तो pH value दोस्तो जिसकी सबसे कम होगी पहले वो डूंडो क्योंकि pH value जिसकी कम होगी वो उतना ही ज़्यादा अमलिय होता है और उसमें hydrogen ion का concentration उतना ही ज़्यादा होता है तो सबसे कम pH में को दोस्तो इसकी दिखी कौन है ये आपका X है तो इसमें hydrogen आयन का concentration सबसे ज़्यादा होगा समझगे तो option number B इसका correct answer हो जाएगा next question आप लोग के screen पे ये इस बार के NTPC में भी पूछा गया है ये इस बार के NTPC में भी पूछा गया नीमू के रसका pH कितना होगा तो नीमू के रसका pH दोस्तों ध्यान रखेंगे 2.3 के लगबग होता है तो right answer आपका कौन सा हो जाएगा option number B इसका correct answer हो जाएगा Nash question आप लोगों के screen पे आप लोगों से पूछा गया है इन में से कौन सा रख्त के जमने के लिए आवश्यक खनीज है अब आप लोगों से ये नहीं पूछा कि कौन सा विटामीन है जो रख्त के जमने में साहिता प्रदान करता है तो अगर ऐसा question होता तो दोस्तों right answer आपक हो जाएगा option number D calcium कौन करता है दोस्तों calcium करता है right answer आपका option number D हो जाएगा Nash question आप लोगों के screen पे question में आप लोगों से पूछा गया है phytology में किसका अध्यन किया जाता है जो phytology होती है इसमें किसका अध्यन किया जाता है तो बहुत जने सोचेंगे कि answer B तो नहीं हो सकता plant तो नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता ये तो आप लोगों का bot नहीं होता है लेकिन मैं आपको बताओं दोस्तों पौदों का जो अध्यान होता ना इसको हम लोग फाइटोलोजी भी बोलते हैं तो फाइटोलोजी आप लोगों का क्या हो जाएगा study of plants यानि पौदों का अध्यान option number B clear? अच्छा मुझे बताएंगे एक चीज अभी NTP से पूछा गया था mycology क्या होता ये भी आप लोग बताएंगे एक तो mycology और एक आपको होता फाइकोलोजी दुनों के बारे में बताएंगे mycology क्या होता है और phाइकोलोजी क्या होता है तो mycology की अगर हम लोग बात करें दोस्तों याद रखेंगे trick से FM हैना आप लोगों ने बहुत FM सुना होगा तो mycology किसे related हो जागा दोस्तों fungus से यानि study of fungus यानि कवक का अध्यान ही क्या कहलाता है आप लोगों का कवक का अध्यान ही क्या कहलाता है ये आप लोगों कहलाता है mycology और अगर बात करें phycology क्या होगा तो दोस्तों जो algae होते हैं शेवाल होते हैं शेवाल का अध्यान क्या कहलाता है आप लोगों का ये कहलाता है phycology जी तो दोनों आप ज्यान रखेंगे बहुत ज़्यादा आप लोगों से पूछा जाता है चलते हैं आगे नैश कोशन पे नैश कोशन आप लोगों से पूछा गया है डैश इस एक कॉमप्लेक्स पर्मानेंट टीशू ये कोशन भी इस बार के एंटी पीसी में भी पूछा ग बोलते हैं अब प्लांट में दो प्रकार के टीशू पाए जाते हैं ध्यान से आप लोग सुनेंगे जो प्लांट होते हैं पौदे होते हैं इनमें दो प्रकार के टीशू पाए जाते हैं प्लांट में पौदों में दो प्रकार के टीशू पाए जाते हैं एक तो होता है दो पर्मानेंट टीशू यानि दोस्तों इस्ताई उतातों दो प्रकार के टीशू होते हैं पहली वात तो यह समझना ठीक है। दोस्तो जो permanent tissue होते हैं, ये भी दो प्रकार के होते हैं, जो permanent tissue होते हैं, ये भी आप लोग के दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है, आप लोगों का simple permanent, यानी सरल इस्ताई उत्तक, सरल इस्ताई उत्तक, और एक आप लोगों का होता है, दोस्तो complex permanent, complex बोले तो, जटल इस्ता प्राकार के उतक हैं यह बहुता है जिसको हिंदी में बोलता है बॉट्पर ना को होते हैं जहते हैं और अगर आपके वार्द बताऊं सिंस इंपल पर्मानेंट टीशु जो होते हैं इसके कौन कौन तो तीन इसके एक्जम्पल है, पैरेन काइमा, कॉलेन काइमा और इसक्लेरन काइमा, जबकि जो complex permanent tissue है, कहने का मतलब है, जटिल इस्ताई उत्तक है, वो आप लोगों के क्या है, इसके दो एक्जम्पल है, एक हो जाएगा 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 फ्लोएम, तो आप लोगों को इ यह किस प्रकार के होते हैं, सरल होते हैं, सिंपल होते हैं, ध्यान दर्केंगे, और यह आपके जाएलम और फ्लोएम complex होते हैं, ठीक है, चली आगे, नैश कोशन आप लोगों के स्क्रीन पे अंसर बताएंगे, उस विकल्प को चुनिए, जो अनुकरम का सही आरोही करम बता आता है ascending order, अब देखो बात को समझो, क्या question में पूछा जा रहा है, आप लोगों को पता है, किसी भी व्यक्ति का जब आप लोग address बताते हो, तो क्या क्या जरूरी होता है, सबसे पहले यह जरूरी होता है, कि दोस्तों वो कौन से देश से है, उसके बार में कौन से राज जरूरत होगी, कि बिल्कुल जरूरत होगी, और आपके जानकारी के लिए में बता दू, सेम यह सभी चीजे जीवों पे भी अपलाई होती है, जैसे मैं भी आप लोगों से पूछूं, तो हमारे लिए क्या कैची जाती कि भाई तेरा kingdom क्या है, इसके बार में kingdom बता दिया, kingdom को हम लोग बोलते हैं जगत, kingdom को हम लोग बोलते हैं जगत, और phylum को हम लोग बोलते हैं दोस्तो संग, फिर phylum के बार में पूछा जाता है कि भाई तू कौन से class इसे है, फिर उसके बार में कौन से order है, तेरा तेरी family क्या है, तेरा genus क्या है, तेरी species क्या है, तो आप कैसे हूँ जैपूर एरिया से हूँ तो बिल्कुल चोटी चीज हो गई फिट अगर में राज्य पूछता तो राजिस्तान बताते देश पूछता तो बहरत बताते ठीक है तो ध्यान से आप लोग रखेंगे कि सबसे पहले दोस्तों क्या होती है इस पीसीज होती बिल्कुल इस पीसीज के बार में जीनस, जीनस के बार में फैमिली, फैमिली के बार में ओर, ओर के बार में क्लास, क्लास के बार में फाइलम, फाइलम के बार में किंग्डम आप लोग ध्यान रखेंगे दोस्तों क्या हर एक जीव का किंग्डम अलग होगा क्या उसका दोस्तों मैं आ इसकी गली नंबर ये है इसका शहर ये है नहीं याद रख सकते ना तो similarly हम भी हर एक जीव की species, genus, family, order, class, phylum, kingdom ये सब याद नहीं रख सकते हम लोगों को याद रखना है तो सिर्फ human का रखना है तो अगर बात करें दोस्तों human की यानि दोस्तों manow की तो human का जो kingdom होता है कौन से kingdom को belong करता है ये ऐनिमेलिया या फिर आप लोग एनिमल kingdom भी बोल सकते हो जन्तु जगत भी बोल सकते हो इसके बार में अगर आप लोगों से पूछे आपका phylum क्या है तो हमारा phylum होता है दोस्तों core data क्या होता है हमारी class के बारे में पूछा जाए तो class होती है हमारी mammal या फिर mammals भी बोला जाता है तो अभी के लिए बस इतना याद रखो दोस्तों order क्या रहता है सबसे नीचे आता है इस पिसी फिर आता है जीनस फिर family फिर order फिर class फिर फिर kingdom तो option number D इसका correct answer हो जाएगा ठीक है चले आगे चलो नेश कोशन आप लोगों की screen पे carbohydrate प्रोटीन और वसा का पून पाचन कहां पर होता है यह आप लोगों को बताना है तो देखिए आप लोगों को सभी को पता है जब आप लोग भोजन रखते हो सबसे पहले कहां पर आता है दोस्तों भोजन यहां पर आता है माउट में आ देख रहे हैं आप लोग इस्टमक में जा रहा है इस्टमक के बार में दोस्तों यह अंदर वाला पार्ट देख रहे हों देखो इदर आओ के भोजन का चाया के भोजन में कार्बो हैडिडरो प्रोटिनो फेट जो होता है वो कौन से पाइठ में होता है िवाद के छोटी आत्में होता है राइट अंसर का A upshean nember c हो जाएगा है बें गए है? चलो आगे. नयास कोश्यन आप लोगों से पूछा गया है रजिस्टिविटी की SI unit क्या है? प्रतिरोधक्ता की SI EKI क्या है? तो प्रतिरोध की नई पूछिए अगर प्रतिरोध की पूछता तो अंसर हमारा ओम हो जाता है. आप लोगों से पूछा गया है प्रतिरोधक्ता की तो आईए समस्ते हैं प्रतिरोधक्ता क्या होती है दोस्तों मान लीजी ये कोई एक वायर है जिसकी लंबाई क्या है L है और इसका ये जो एरिया है अनुप्रस्त काट शेतरफल है वो मान लीजी आप A है तो इसका जो प्रतिरोध होता है उसका फॉर्मला होता है रो इंटु एल अपॉन ए ये रो क्या है इसी को हम लोग बोलते है रजिस्टिविटी यानि प्रतिरोधक्ता L क्या हो जाएगी तार की लंबाई हो जाएगी ए क्या हो जाएगा दोस्तों ये शेतरफल हो जाएगा तो अगर मैं आप लोग इसे पूछू रजिस्टिविटी क्या हो जाएगी तो आप लोग बोलेंगे आर इंटु ए अपॉन एल ठीक है अब आप लोग मुझे इसकी यूनिट बताएंगे इसके मातरग तो रजिस्टें जाएगा आप लोगों का प्रती रोगता का एसाई मातरग हो जाएगा एसाई का एंप्शन है नाइस कोस्वेंच लुग की स्कृण पर अंसर नपलोग बताएंगे एका सिलिकॉन जाना जाता है यह क्या है एका सिलिकॉन क्या है यह किसको बोलते हैं सिलिकॉन को बोलते हैं गेलियम को बोलते हैं जर्मिनियम को बोलते हैं बताएंगे तो ये E का silicon किसके बोला जाता है तू दो दोस्तों ये बोला जाता है germanium को right answer option number c जाएगा germanium कहा पर हो जाएगा ये आपका dोस्तों जो germanium है ना جिसका atomic number 32 है इसी को ही किस नाम से जाना जाता है E का silicon या A का silicon आप लोग बोल देंगे तो right answer दर आपको option number C हो जाएगा चले आगे चलिए नेश कोशन आप लोगों के स्क्रीन पे डैश ने एटम बम का विश्कार किया था इन में से किस ने एटम बम का विश्कार किया था यह आपको बताना है एटम बम का विश्कार किस ने किया था तो इसके एक ट्रिक याद रखेंगे आप लोग एटम बम का दोस्तों जो अविश्कार किया था वो रोबर्ट ओपेन हाई मर ने किया था तो इसको कैसे आप लोग ध्यान रखेंगे आपको बोलना रोबर्ट का बम ओपन में ही फट ग जाया तो दोस्तों ध्यान रखेंगे रोबर्ट और ओपन करके कुछ आएगा आप लोगों के एटम बं में तो रोबेट ओपन हाइमर इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा ठीक है रोबेट ओपन हाइमर ओप्शन नमबर A ठीक है दोस्तों तो आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं आप लोगों को कुछ मैं होमवक देता हूँ जो हम लोग कल डिसकस करेंगे यह है आप लोगों का होमवक नमबर वन कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे यह है होमवक न करेंगे दोस्तों क्लास के टाइमिंग सेम रहेगी सुबह साड़े नौ बजे और आप लोगों को मैं बता दूं कि जिन भी स्टुडेंट्स का एंटी पी से ग्रूप डी के तयारे कर रहे हो दोस्तों वह क्लास मिस नहीं करें डेली वन पीम पर होती है अन्यक्व फ्री क्ल और बताईए अरे क्लास के बाद में कमेंट करके आप लोग बता दीजेगा और ध्यान रखेंगे दोस्तों जो भी नए स्टुडेंट हो तो आप लोगों से कोड पूछा जाता है जब आप लोग क्लास में आते हो एक बजे वाली में तो नीरज 11 कोड आप लोग लगा जगा नीरज 11 से आप लोग मेरे साथ तो जोड़ी जाएंगे बागी के टीचर्स की आप लोगों क्लास देख जाएगी और बताओ सर ये क्योशन आया कल मेरी शिफ्ट में माइकोलोजी है न हाँ तो आप लोग का माइकोलोजी क्या हो जाएगा इस्टडी ओफ फंगस हो जाएगा सर चार पीम पे स्पेशल ग्लास फिर से लगाओ करेंगे फिर से भी एक बज़े वली आप देखो हाँ डाल देंगे पीडेव डाल देंगे टेलिग्राम पे भी डाल देंगे ठीक है तो दोस्तो आज केल इतना रखते हैं और मैं आपको ताद हूँ अपनी बैस प्लेटवर्म आप लोगो SSC preparation का है अनकेडमी subscription यहाँ पर आप लोगो दोस्तो 40,000 गंटे का recorded content मिलता है 20,000 practice questions available है और हर week आप लोगों को 30 से ज्यादा नए बैस मिलते हैं और दोस्तो जितने भी courses जाए सबका subscription बतलब सबका access आप लोग केवल और केवल एक subscription में ले सकते हो चाहे मेरा complete science का course हो या किसी का math का course हो सारे course आप लोगों को महाँ पर मिल जाएंगे तो SSC exams का get subscription ले दोस्तो 24 मेंने का 78 सो का है रैफल को लगाओगे नीरज 11 तो यह आप लोगा 7020 रुपय का पड़ जाएगा ठीक है तो आज के लिए तना रखते हैं और दोस्तो रात त्री साड़े 11 बजे में आप लोग को GK और GS दोनों shift का मैं analysis करवाता हूं तो वो वीडियो आप लोग देखना ना बोले तो आज के लिए तना रखते हैं थैंक्यू सो मच वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल सब्सक्राइब जरू करें बाबाए करें कि रहा कौन रूब 9 बढाः ये जरीे में रखते हैं का डिए टा देखते हैं वीडियर शेखते हैं मիडिगynth हैं का जर कोड़ सासी है करें में शेखतने ही जर आखते हैं जर दो वीडिवंत जना रहीं में घआ हैं झाल झाल